हमारे भारत में दोस्तों ना एक चीज़ इतना फेमस है, मतलब इतना सबका फेवरेट है ना, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों, ये सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। वो है हमारी सबकी फेवरेट pani puri. तो आज मैंने इसे बनाया है अपने तरीके से, मतलब मेरा तरीका आप एक बार आप बना के देखिएगा, कसम से कह रही हूँ बहुत अच्छा बनेगा। और ये जो पानी है ना, इसे गर्मी में आपको लूज से बताएगा, मतलब ये टेस्टी के साथ हेल्दी भी है। और इसे मैंने जब घर पे बनाया ना, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। तो आप भी स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो वॉच करिएगा। अब दोस्तों आपको pani puri बनाना बिल्कुल भी झंझट का काम नहीं लगेगा, एकदम टेस्टी और हेल्दी वाला काम लगेगा। आप इसे रोज़ रोज़ और बार बार बनाना चाहोगे, इतना ये टेस्टी लगता है और ये बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम पानी का चटनी बनाएंगे। तो मैंने कुछ यहाँ पे लहसुन, अदरक, पुदीना और मिर्ची, आम लिया है और धनिया पत्ता लिया है। तो सबसे पहले आम को छील के कट कर लेंगे, इसके बीज है ना निकाल लेंगे। तो आम जितना आप खट्टा कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। तो सबसे पहले इसे ब्लेंडिंग जार में हम पीस लेते हैं। तो थोड़ा सा पानी डाल के और ये धनिया भी डाल के, मैंने धनिया थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे, इसे डाल के मैंने यहाँ पे इसका पेस्ट तैयार कर लिया था और इसे हम रख देंगे साइड में। और हम इसका थोड़ा सा खड़ा मसाला तैयार करेंगे। तो खड़े मसाले में मैंने सात आठ काली मिर्च लिए हैं, एक चम्मच जीरा लिया है। तो जीरा को अच्छे से भून के हमें लाल कर लेना है, मतलब जीरा यहाँ पे कच्चा नहीं रहना चाहिए, तभी इसके फ्लेवर अच्छे से निकलेंगे और ये बहुत ही टेस्टी रहता है। जीरा से हमारा पाचन तंत्र अच्छा बना रहता है। तो अब मैंने यहाँ पे काला नमक लिया है और ये जीरा लिया है, इसे सिलबट्टे पे हम पीसेंगे और अच्छे से रगड़ रगड़ के दोनों को एक साथ पीसेंगे तो अच्छे से ये पिसा जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसे पीस कर रेडी कर लिया है एकदम। इससे क्या होता है, मार्केट वाला फ्ली फ्लेवर आएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे भी हम रख देते हैं साइड में। दो काम हमारा ख़त्म हो गया है। अब तीसरा काम ये है, मैंने यहाँ मार्केट से ये pani puri वाला पूड़ी यहाँ पे मंगाया है और इसे गरम तेल में फ्राई करना है। एकदम तेज आंच में फटाफट फ्राई करेंगे ना, अच्छे से फूल जाता है। तो यहाँ पे हमारा काम थोड़ा आसान हो जाता है। ये pani puri वाला पूड़ी बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छे से ये फूल जाता है। तो आप भी इसे ज़रूर लेके आइएगा, बहुत काम हमारा आधा हो जाता है, मतलब बहुत ही जल्दी से ये पूड़ी फूल के तैयार हो जाती है। और इसके बाद हमने आलू का मसाला और पानी तैयार किया था, बहुत ही टेस्टी सा लगता है। आप भी ज़रूर इसे ट्राई करिएगा, बहुत अच्छा लगेगा आपको। और यहाँ तक वीडियो आपने एंजॉय कर लिया है तो वीडियो को प्लीज़ आप लाइक करके कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसा आपको ये वीडियो लगा, अच्छा लगा या ख़राब लगा। तो इधर हम बनाएंगे आलू का चटाकेदार मसाला। तो इसके लिए मैंने छः सात आलू लिए हैं उबले वाले और इसे फोड़ लिया है। तो इसमें मैंने थोड़े से प्याज, थोड़े से धनिया और थोड़ी मिर्ची डाली थी और थोड़ा सा अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे।
और इसमें थोड़ा सा अब जाएगा गरम मसाला और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और ये जो ज़ीरा और काला नमक हमने पीसा था ना, इसी से टेस्ट बहुत ज़्यादा आता है। और चाट मसाला थोड़ा सा ऐड करके अच्छे से मिक्स करके यहाँ पे हमारा आलू का मसाला यहाँ पे तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे आलू का मसाला मैंने सूखा सूखा ही बनाया है, बहुत अच्छा लगता है। आप इसे स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। अब देखिए pani puri का हमने पानी तैयार करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो यहाँ पे मैंने कुछ ककड़ी लिए हैं, इसे कट कर लिए हैं, हींग लिए, थोड़े से प्याज, बूंदी लिए हैं और चटनी हमने जो पीसा था वो लिया है। तो सबसे पहले बड़े बर्तन में क्या करना है, हम पानी ले लेंगे। तो यहाँ पे कम से कम आधा लीटर मैंने पानी लिया है। अब ये जो हमने चटनी पीस के रखा था ना, सबसे पहले इसे हम ऐड कर देंगे। तो ये चटनी कम से कम एक कटोरी है, तो मैंने यहाँ पूरे परिवार के लिए बनाया था, दस बारह लोगों के लिए। अब हम इसमें थोड़ी सी ककड़ी डाल देंगे, ये हेल्दी हो जाएगा। और हमने आम पीसा है ना, तो वो हमें उसे लू से बचाएगा। तो एकदम मार्केट जैसा टेस्टी सा मसाला तैयार हो जाएगा। हमने प्याज, थोड़ी सी धनिया और थोड़ा सा नमक डालेंगे और ये हींग डाल देंगे, जिससे डाइजेशन हमारा अच्छा रहेगा। और थोड़ा सा काला नमक और जीरे का पाउडर डालेंगे। तो नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक मैंने जंजीरा का पैकेट लिया है, तो इसे भी डाल देंगे। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे बूंदी ली है, जिससे टेस्टी लगेगा, एकदम मार्केट वाला फील आएगा। तो ये बूंदी मैंने घर पे बनाया था, तो इसे हम आधा कटोरी डाल देते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है एकदम। ये आप पानी पियोगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और साथ ही बहुत हेल्दी है। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और ये पानी आपको लू से बचाएगा गर्मियों में, तो बहुत ही हेल्दी पानी है ये। और इसके बाद मैंने इसे pani puri के साथ सर्व किया था, बहुत ही टेस्टी। आहा हा, एकदम मुंह में देखते ही पानी आ जाएगा, इतना टेस्टी इसे ये बना था। और थोड़ा सा मैंने इसमें आलू का मसाला फिल कर दिया है इसके अंदर। अब हम इसे खा के बताते हैं कैसा बना है। तो एकदम चटपटा, तीखा, टैंगी, खट्टा, मीठा, सारे फ्लेवर इसके अंदर आपको मिलेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। और यहाँ पे मैं प्लेट लगा रही तो मेरी पूरी दुकान यहाँ पे खुल गई है pani puri की, तो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया था फ्रेंड। तो आशा करती हूँ कि अब pani puri ka pani बनाने में और मसाला बनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपकी सारी मुश्किलें हल हो जाएगी। मतलब ये इतना टेस्टी लगेगा कि आप इसे रोज़ रोज़ बनाना चाहोगे और इसे बनाने में झंझट आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा। एकदम आसान तरीके से मैंने इसे बताया है और बहुत हेल्दी तरीके से बनाया है। तो मतलब आप इसे स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और pani puri फ्राई करें और घर पे आलू का मसाला जल्दी जल्दी तैयार करें और झटपट से हमारी pani puri तैयार।